हेलो एवरीवन, होप आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। मैं शंकी भारद्वाज फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने थर्टी डेज थर्टी चैप्टर्स का जो फ्री क्रैश कोर्स मैंने आपके लिए स्टार्ट किया था, उसमें जो TGT PGT maths दोनों को कवर कराता है जितना पॉसिबल हो सकेगा आपके एग्जाम से पहले। ई एम आर एस से पहले तो कंप्लीट ही हो जाएगा, ठीक है। htet थोड़ा जल्दी है तो कोशिश करेंगे, प्रीवियस ईयर्स भी आने वाले हैं आपके चैनल पर, ठीक है, तो वो भी आपको फॉलो करने हैं, ठीक है। कंप्लीट सबसे बेनिफिशियल होगा, कुछ सिलेबस में करेंगे डेली चैप्टर डाल के, कुछ प्रीवियस के थ्रू करेंगे, तो होप आपका सिलेक्शन हो जाए, चाहे आप बिहार से हैं, आप यूपी से हैं, डी ट्रिपल एस बी या हरियाणा से हैं, सभी का सिलेक्शन हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की पहली क्लास। उससे पहले लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना, देखो ये होना चाहिए। आज की क्लास जैसे आप देखते आए हो उससे थोड़ी अलग कराने वाला हूँ। देखो हर एक टीचर का ना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। मैं अपने दोस्तों को या स्टूडेंट्स को जब पढ़ाता हूँ तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू होता है कि जितना टाइम बचा है उसमें ऐसा क्या कराया जाए जो ज़्यादा से ज़्यादा यूजफुल और रिजल्ट निकाल के आए। कंसेप्ट बहुत सारे हैं, आपके चैप्टर्स बहुत सारे हैं, सिलेबस इतना सारा है, बट बात वही है कि कितना कराया जाए कम से कम टाइम में जो याद भी रह जाए और उसका यूज भी हो एग्जाम में और आपका प्रॉब्लम भी सॉल्यूशन हो जाए, आपका सिलेक्शन हो। तो आज की क्लास उसी सोच के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। पर उससे पहले आपको लाइक करना है वीडियो को, अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। कि ये कमेंट करने से सबके ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट मैं सबके रिप्लाई करता हूँ, मुझे अच्छा लगता है जब मैं आपके कमेंट्स पढ़ता हूँ तब। और शेयर जरूर कीजिए, जब पता चलता है बहुत कम शेयर करते हो आप, ठीक है, तो शेयर ज़्यादा किया करो क्योंकि पता चल जाता है हमारे यूट्यूब स्टूडियो में कि कितने शेयर हुए हैं। शेयर कम करते हो भाई, टेलीग्राम ग्रुप्स पे, व्हाट्सएप ग्रुप्स पे, जो आपके नोन्स तैयारी करते हैं सबको भेजो यार, है ना। प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन सीरीज आपकी आज से स्टार्ट हो रही है या कल से, आज वीडियो डलेगी या कल वीडियो डलेगी, तो ऑलमोस्ट कॉम्प्लेक्स नंबर के बाद आपको आपकी प्रीवियस ईयर सॉल्यूशन पेपर्स की सीरीज जो है वो स्टार्ट हो जाएगी, जो TGT PGT दोनों में बेनिफिशियल रहेंगी। मतलब आगे चल के आगे सिलेक्शन की स्पेलिंग हुआ करेगी S H A N K Y, ठीक है। इतना अच्छा मैं आपको कराऊंगा, बस टाइम थोड़ा सा कम है, ठीक है। आज का चैप्टर मैं पढ़ा रहा हूँ डे फिफ्टींथ कॉम्प्लेक्स नंबर, ठीक है। अब कॉम्प्लेक्स नंबर कराने से पहले मैं आपको कुछ एक बात, सिर्फ एक बात बोलना चाहूंगा। देखो जो जिस मेरी पॉइंट ऑफ व्यू इसके रिगार्डिंग क्या है, Complex number is all about results. जितने आपको रिजल्ट्स याद हैं उतना ही आप कॉम्प्लेक्स नंबर के रिजल्ट के बेस पे जो क्वेश्चंस आते हैं वो तो आप सोल्व करते ही हो, बट उन रिजल्ट्स का भी आप यूज करते हो अपने अलग क्वेश्चंस को सोल्व करने में। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो मुझे लगता है वो है कॉम्प्लेक्स नंबर के रिजल्ट्स, ठीक है। तो मेरा सोचना ये था कि देखो कराने को अब कॉम्प्लेक्स नंबर दस घंटे में तो कराऊं तो सिर्फ कॉम्प्लेक्स नंबर होगा दस दिन में जाके, है ना, ये टाइम मेरे पास भी कम है, आपके पास भी कम है। तो मैंने क्या किया है, मोस्ट इम्पोर्टेंट टेन रिजल्ट्स मैं आपको कराने वाला हूँ, उनके बेस पे क्वेश्चंस मैं आपको कराने वाला हूँ और प्रैक्टिस मैं आपको कराने वाला हूँ। जो एग्जैक्ट बेस रिजल्ट बेस पे तो क्वेश्चन आ ही सकता है, बट उसका यूज भी आप करोगे दूसरे क्वेश्चंस में भी, तो भी आपकी स्पीड, आपकी कैलकुलेशन बहुत हद तक नाइन्टी परसेंट आपकी इंक्रीज हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट ही इंक्रीज हो जाएगी। तो जित दस रिजल्ट बताऊंगा, दस के दस अच्छे से कॉपी में नोटबुक होने चाहिए, नोट कर लिया करो, पीडीएफ वीडीएफ के चक्कर में मत पड़ो। यहाँ पे मैं डेली पढ़ाता हूँ, पेन से दिख नहीं रहा तो मैं पीडीएफ से नहीं पढ़ा रहा, पेन से पढ़ा रहा हूँ ना, तो आप भी अपना नोटबुक में लिखा करो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की शानदार लाजवाब जबरदस्त क्लास। देखिए कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर सबको पता है रिप्रेजेंटेशन होती है z equal to a plus iota b, a and b are the real numbers, iota is the imaginary one, is that is the value under the root minus one, iota की वैल्यू होती है under the root minus one, ठीक है। आइटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन, आइटा क्यूब की वैल्यू होती है माइनस आइटा, और आइटा स्क्वायर की वैल्यू तो बता दिया, आइटा की पावर चार की वैल्यू कितनी होती है वन। ये बातें सबको पता होंगी क्योंकि आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हो तो सबको ही पता होंगी, है ना। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अब है पहला रिजल्ट आपके सामने, ध्यान से देखिए और इसको पहले नोट कर लीजिए। क्या है, वन प्लस माइनस आइटा, मतलब एग्जाम में आपको वन प्लस आइटा भी लिख सकता है, वन माइनस आइटा भी लिख सकता है, एक ही लिखेगा और उसकी वैल्यू आपसे पूछ लेगा कि वन प्लस आइटा की पावर बीस, दो सौ, चार सौ उनतीस कुछ भी दे देगा और उसकी वैल्यू आपसे पूछ लेगा कि इसकी वैल्यू क्या है, ठीक है। तो पहला रिजल्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट है दस, पहला आपके सामने है। तो जब भी इस तरह का क्वेश्चन हमारे सामने आएगा तो हम क्या करेंगे, माइनस चार की पावर क्यू सब में होगा, माइनस चार की पावर क्यू सब में रहेगा। क्यों, क्या है, सबसे पहला स्टेप जो आप करोगे वो क्या करोगे, जो वन प्लस या वन माइनस आइटा की पावर जो एन दे रखा है उस एन को डिवाइड करोगे चार से। सबसे पहला स्टेप, जो पावर दे रखी होगी उसको आप डिवाइड करोगे किससे, चार से। तो जब चार से पावर को डिवाइड करोगे तो कुछ ना कुछ क्वोशेंट आएगा, भागफल आएगा और कुछ ना कुछ रिमाइंडर आएगा, शेषफल आएगा, ठीक है। तो ये दोनों चीजें आपको याद होनी चाहिए। तो आप कैसे लिखोगे, आप लिखोगे माइनस चार की पावर क्यू, मतलब जितना भागफल आएगा वो उसकी पावर हो जाएगा, और वन प्लस माइनस आइटा की पावर are, जो रिमाइंडर आएगा वो इस वन, अगर वन प्लस आइटा दे रखा है तो वन प्लस आइटा की पावर are हो जाएगा, वन माइनस आइटा दे रखा है तो वन माइनस आइटा की पावर are हो जाएगा। ये है आपका पहला रिजल्ट, नोट डाउन कर लिया। अब कैसे याद करना है उसकी जिम्मेवारी मेरी है, प्रैक्टिस कराने की जिम्मेवारी मेरी है, सिलेक्शन की भी जिम्मेवारी मेरी है, ठीक है, पार्टी देने की जिम्मेवारी आपकी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहले रिजल्ट के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन कैसे और उनको कैसे याद करेंगे हम। देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, वन प्लस आइटा की पावर बारह, वन माइनस आइटा की पावर बारह, और ये आपसे पूछा है, ठीक है। तो देखो कैसे हम सोल्व करेंगे इसको। जब भी वन प्लस आइटा या वन माइनस आइटा कहीं पर भी आप एग्जैक्ट आपके सामने आ जाए या किसी भी क्वेश्चन में इनका यूज आपको करना पड़ जाए, तो आप सबसे पहले पावर को चार से डिवाइड करेंगे। पावर कितनी है? बारह। बारह को जब मैंने चार से डिवाइड किया तो कितना आ गया? तीन। तीन में पूरा भाग हो गया, तो क्वोशेंट आ गया है तीन, मतलब क्यू की वैल्यू आ गई है तीन। तो ये आपके सामने आपके सामने रिजल्ट था कि माइनस चार की पावर क्यू, मतलब क्यू की पावर, क्यू की जगह पे क्या लिख दूंगा मैं, तीन लिख दूंगा, कि बारह बटे चार मतलब तीन, ठीक है। अगली बात क्या है कि फिर से वो एज it is लिखना है। अगर वन प्लस आइटा आता है वन, तो वन प्लस आइटा लिखिए और इसकी पावर आएगी क्या, आर, रिमाइंडर. तो जब मैंने बारह को चार से भाग किया था तो रिमाइंडर कितना आया था, जीरो, और किसी की पावर जीरो क्या होती है, वन, तो वन प्लस आइटा की पावर जीरो हो गई वन, तो उसको लिखना नहीं है, ठीक है। अब अगला सोल्व करते हैं। फिर से देखिए, सबसे पहले पावर देखनी है, बारह बारह भाग में चार मतलब तीन, क्यू की वैल्यू आ गई तीन, तो माइनस चार की पावर तीन, ठीक है। फिर वन माइनस आइटा और वन माइनस आइटा की पावर कितनी, जो रिमाइंडर आएगा, बारह को जब चार से भाग किया तो रिमाइंडर जीरो आया, तो किसी की पावर जीरो मतलब वन हो जाएगा। तो ये आ गया आपका आंसर माइनस चार की पावर तीन माइनस सिक्सटी फोर, यहाँ पर भी minus sixty four, one twenty eight is your right answer. यकीन मानिए पाँच सेकंड के अंदर इसको सोल्व किया जा सकता है, बिना पेन चलाए इसको सोल्व किया जा सकता है, अगर प्रैक्टिस अच्छी हो। बस समझ लीजिए, नोट कर लीजिए और फिर एग्जाम में इनका यूज कीजिए बहुत बेहतरीन तरीके से, ठीक है। आप कहोगे सर इतने सारे दस ही रिजल्ट बताऊंगा, सिर्फ दस याद करना है। Ninety percent ninety nine percent complex number में आपके क्वेश्चन इन दस रिजल्ट्स का यूज करके सोल्व हो जाएंगे, ये बात जरूर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने, प्रैक्टिस इतनी कराऊंगा कि जो रिजल्ट लिखवा रहा हूं उनको, जो ट्रिक बता रहा हूं वो आपको याद हो जाए। देखिए फिर से one plus iota one minus iota की पावर कुछ दे रखी है, तो जब भी पावर दे रखी हो सबसे पहले मैं करूंगा चार से डिवाइड। नौ को मैंने चार से डिवाइड किया, नौ बटे चार मतलब चार से दो पे भाग जाएगा, तो क्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी दो, चार दूनी आठ होता है, दो पे भाग गया तो क्यू की वैल्यू आ गई दो। तो माइनस चार की पावर सबसे पहले क्यू होती है तो दो लिख दिया, ठीक है। फिर one plus iota, one plus iota, अब वन प्लस आयोटा की पावर क्या होता है, रिमाइंडर। तो जब नौ को चार से भाग किया तो रिमाइंडर कितना बचा था एक, तो वन प्लस आयोटा की पावर कितनी हो जाएगी एक। ऐसे ही इसको सोल्व करोगे आप, जब इसको सोल्व करोगे तो नौ बटा चार वही माइनस चार की पावर तो दो आएगा ही सेम। अब आएगा वन माइनस आयोटा की पावर, रिमाइंडर कितना बचेगा एक, बस इतनी सी बात, ठीक है। सोल्व कर लीजिए, माइनस चार का स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर मतलब माइनस प्लस के सोलह, सिक्सटीन आपने आगे कॉमन निकाल लिया और इसमें ब्रैकेट में आपका बचा one plus iota plus one minus iota, ये आपका बचा। आयोटा से आयोटा कैंसिल, एक और एक दो, सोलह गुना दो बत्तीस आपका आंसर आ गया, ये आपका आंसर है, ठीक है। समझ आया? बस प्रैक्टिस करो, समझो अच्छे से, याद हो जाएंगी चीजें, ठीक है। एक और क्वेश्चन आपके सामने ले लेता हूं, देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री। सबसे पहले माइनस चार की पावर करनी होती है क्यों क्यों क्या होता है, जो पावर दे रखी होती है उसको चार से डिवाइड करते हैं तो जो भाग जिस पे जाता है, पांच को चार से डिवाइड किया तो चार एकम चार, एक पे भाग गया तो क्यू की वैल्यू आ गई वन, तो मतलब माइनस चार की वैल्यू कितनी आ गई वन, ठीक है। आगे one plus iota, one plus iota, इसकी पावर कितनी, जितना रिमाइंडर बचेगा, रिमाइंडर भी कितना बचेगा, जब पांच को चार से भाग करोगे तो रिमाइंडर एक बचेगा, तो यहाँ पर एक, ठीक है। गुना में सेम वही माइनस चार की पावर वन और वन माइनस आयोटा की पावर वन, ठीक है भाई। बस इनको सोल्व कर लो। ये देखो एक कुछ देर के लिए माइनस चार को बाहर कर लो, माइनस चार और माइनस चार कितना सोलह, तो मैंने लिख लिया बाहर। अब यहाँ देखिए one plus iota one minus iota, इसको a plus b a minus b, मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, a square minus b square, मतलब वन माइनस आयोटा का स्क्वायर, ऐसे ही लिखा जाएगा भाई, ठीक है। अब आगे क्या है, बस मल्टीप्लाई वन। अब आयोटा स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन, तो आयोटा स्क्वायर की जगह आप माइनस वन पुट कर दीजिए यहाँ पे, तो माइनस वन जब आप पुट करोगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो वन प्लस वन सोलह, दो, सोलह दूनी बत्तीस, थर्टी टू आपका आंसर आ गया। बहुत ईजी है, आसान कर लोगे सोल्व, वेरी गुड।
तो बस एक ही बात बताई, दो स्टेप आप तीन स्टेप आपको बता दिया। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आएगा वन प्लस आइटा या वन माइनस आइटा, तो जितनी पावर होगी उसको चार से डिवाइड करूंगा, तो जो भी आएगा उसको माइनस चार की पावर लिख दूंगा। और दूसरा जो भी आपको दे रखा होगा वन प्लस आइटा या वन माइनस आइटा, उसकी पावर जो रिमाइंडर बचता है उसको लिख दूंगा। आपका पहला रिजल्ट कंप्लीट। होप आपको समझ आ गया होगा। दूसरे रिजल्ट पे चलेंगे। दस रिजल्ट होने का मतलब है कॉम्प्लेक्स नंबर की सारी समस्याओं से समाधान आपको मिलने वाला। नेक्स्ट पे देखिए, ये आपके सामने है type two result number two. Result है मॉडुलस ऑफ जेड होता है a square plus b square under the root, a square plus b square under the root. A और बी क्या है, जो भाई कॉम्प्लेक्स नंबर में z equal to a plus iota भी होता है, ए और बी वहां से उठाए गए हैं, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है आपको ये वैल्यू दे दी जाएगी कि भाई square root of this a plus iota b का स्क्वायर रूट निकालो, ये आपसे पूछा जाएगा। आप स्क्वेयरिंग करोगे, रैशनलाइजेशन करोगे, आप डायरेक्ट ये याद रख लो, इसको नोट डाउन कर लो, अभी नोट डाउन करो पॉज करके स्क्रीन, और नोट डाउन करने के बाद आगे सीखना स्टार्ट करना, ठीक है। जब b की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो हो तो under the root modulus of z plus a by two plus iota modulus of z minus a by two under the root, ये होता है। अगर b की वैल्यू लेस देन जीरो आ जाएगी तो यहाँ पर माइनस आ जाएगा, बस इतना फर्क है प्लस और माइनस का। कैसे याद होगा उसकी जिम्मेवारी मेरी है, मैं प्रैक्टिस इतनी करा दूंगा कि वो आपको याद होगा ही होगा। बस मॉडुलस ऑफ z की वैल्यू कितनी होती है, a square plus b square under the root, a a square plus b square under the root. तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने स्टार्ट करते हैं। आपसे पूछा है seven plus iota twenty four, इसका स्क्वायर रूट आपसे पूछा है, इसका स्क्वायर रूट आपसे पूछा है। तो देखिए कैसे करेंगे इसका आंसर, बहुत ही आसान है। देखिए जो मैंने सबसे पहले आप मॉडुलस ऑफ जेड निकालोगे, मॉडुलस ऑफ जेड के अंदर सबसे पहले जो आपको काम है ट्रिपलेट्स याद करने बहुत ज़रूरी है मॉडुलस ऑफ जेड निकालने के लिए, क्योंकि आपको फिर पेन चलाना नहीं पड़ेगा। जैसे तीन चार पाँच ट्रिपलेट होता है, ऐसे ही सात चौबीस और पच्चीस का भी ट्रिपलेट होता है। मतलब सात का स्क्वायर प्लस चौबीस का स्क्वायर किसके इक्वल होता है, पच्चीस के स्क्वायर के इक्वल होता है। तो जो मॉडुलस ऑफ जेड है उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये सात चौबीस है तो मॉडुलस ऑफ जेड की वैल्यू आ जाएगी पच्चीस। एक बार बता देता हूँ, अगली बार डायरेक्ट करेंगे, ठीक है। सात स्क्वायर प्लस चौबीस का स्क्वायर, इन दोनों की जगह मैं लिख दूंगा कितना, पच्चीस का स्क्वायर, और स्क्वायर से अंडर the root मतलब पच्चीस। मॉडुलस ऑफ जेड की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पच्चीस, ठीक है। पर ये बिना पेन चले सोल्व होना चाहिए भाई अगली बार, ठीक है। एक बार तो मैंने आपको बता दिया।
तो मॉडुलस ऑफ जेड कितना है पच्चीस, पच्चीस में ए जोड़ा, पच्चीस और सात बत्तीस, बत्तीस बटे में दो किया। सुनो, मैं जैसे बोल रहा हूँ ना उसको सुनो अच्छे से, ठीक है। सुनोगे तो उसी तरह सोच पाओगे, और मेरी तरह सोच पाए तो इसका मतलब आपका सिलेक्शन हो गया, ठीक है। तो देखो पच्चीस में सात जोड़ा बत्तीस, बत्तीस के बटे में दो किया सोलह, सोलह का अंडर the root आया कितना चार, ठीक है, ओके। प्लस में आयटा, अब देखिए z की वैल्यू है पच्चीस, पच्चीस में से सात गए अठारह, अठारह के बटे में दो किया नौ, और नौ का अंडर the root आया तीन, चार प्लस आयटा तीन। बस बिना पेन चलाए आप कर सकते हो अगर आपको ये रिजल्ट याद है, और रिजल्ट याद फिर से प्रैक्टिस कराऊंगा हो जाएगा, ठीक है। आगे बस ध्यान रखना हमेशा जब भी स्क्वायर रूट निकाला जाता है तो आगे क्या लिखते हैं, प्लस माइनस लिखते हैं, ठीक है। ये आपका क्यों ये यूज किया प्लस वाला, क्योंकि b की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो थी, b की वैल्यू चौबीस थी तो हमने प्लस वाला यूज किया है। अगर यहाँ पर b की वैल्यू माइनस में कुछ आ जाती तो मैं ये माइनस वाला यूज कर लेता, ठीक है। आगे देखो और प्रैक्टिस कराऊंगा बिना पेन चलाए आंसर कैसे निकालते हैं। देखिए दस चौबीस, तो ट्रिपलेट याद होता तो आप कह देते हैं शायद मॉडुलस ऑफ जेड की वैल्यू आएगी कितनी छब्बीस, क्योंकि दस का दस चौबीस छब्बीस का ट्रिपलेट होता है, मतलब दस का स्क्वायर जमा चौबीस का स्क्वायर होता है छब्बीस के स्क्वायर के इक्वल, तो मॉडुलस ऑफ जेड की वैल्यू आ गई छब्बीस। वैल्यू पुट करना स्टार्ट कीजिए, छब्बीस प्लस ए मतलब छब्बीस प्लस दस छत्तीस, छत्तीस बटा में दो अठारह, अंडर the root मैंने यहाँ लिख दिया अठारह, ठीक है। दूसरी बात क्या लिखेंगे, प्लस आयोटा, अब छब्बीस आई थी मॉडुलस ऑफ जेड तो छब्बीस माइनस दस सोलह, सोलह बटे में दो आठ, आठ का अंडर the root होता है two root two, two root two, ये आपका आंसर आ गया। प्लस माइनस आगे लगाना ना भूलें, ठीक है। बहुत इजी सिंपल, बिना पेन चलाए डायरेक्ट ऑप्शन पे टिक करना आप यहाँ से सीख सकते हो। और प्रैक्टिस कराऊंगा, याद करा के भेजूंगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब की बार बी, ये आयटा रहा आपके सामने, पर अब की बार बी की वैल्यू कितनी है, माइनस चौबीस है, मतलब बी की वैल्यू लेस देन है जीरो के, और जब लेस देन आता है बी की वैल्यू तो बीच में क्या आ जाता है, माइनस का साइन आ जाता है। फिर से पेन बिना पेन चलाए आंसर देने की कोशिश करते हैं। सोचिए सात चौबीस है तो मॉडुलस ऑफ जेड कितना, पच्चीस, सीधा ट्रिपलेट से याद होना चाहिए, सात चौबीस पच्चीस, पच्चीस में ए जोड़ेंगे, पच्चीस में माइनस सात मतलब अठारह, अठारह बटे दो नौ, और नौ का अंडर the root तीन, यहाँ पर लिखा जाएगा प्लस माइनस तीन।
सिंपल, पच्चीस में ए जोड़ना है पर ए की वैल्यू तो सात है, तो पच्चीस में से सात गया अठारह आया, अठारह बटे दो किया नौ आया, और नौ का अंडर the root आ गया तीन, बस। ठीक है, माइनस आयोटा। अब z minus ए, फिर से वही z की वैल्यू कितनी है पच्चीस, पच्चीस में a घटाओगे, ऊपर पहले से एक माइनस है तो माइनस माइनस प्लस, तो पच्चीस और सात हो जाएगा बत्तीस, और बत्तीस के बटे में दो करोगे कितना सोलह, और सोलह का अंडर the root निकालोगे तो कितना चार। ये आपका आंसर। ठीक है, बस बात है आपके दिमाग की कि कितनी चीज़ें आप दिमाग में कैलकुलेट कर सकते हो एक्यूरेटली, आपके सामने आपका सिलेक्शन तभी निर्धारित हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं तीसरे रिजल्ट के ऊपर आ गए। दस रिजल्ट कराऊंगा, कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स नंबर का क्वेश्चन आप नहीं छोड़ोगे। देखो multiplicative inverse of z, z inverse हम इसको बोलते हैं, ये किसके इक्वल होता है, z का conjugate upon z square modulus of z का स्क्वायर, मॉडुलस ऑफ z का स्क्वायर। अब z का तो आप पढ़ ही चुके हो, मॉडुलस ऑफ z क्या होता है, a square plus b square. तो मॉडुलस ऑफ z का स्क्वायर, जब स्क्वायरिंग बोथ साइड करोगे तो इसका स्क्वायर रूट इसके स्क्वायर से कट जाएगा, तो मॉडुलस ऑफ z square की वैल्यू कितनी है, a square plus b square direct. इतनी बात ध्यान रख ली। ठीक है, कंजुगेट क्या होता है, z के ऊपर बार लिखा होता है, इसको कंजुगेट बोलते हैं। इसमें क्या करते हैं कि जो बीच में साइन है बस वो बदल देते हैं। ये z है, a plus iota भी था, इसको a minus iota भी, प्लस को बस चेंज कर देते हैं माइनस में, तो वो उस कॉम्प्लेक्स नंबर का कंजुगेट बन जाता है। सिर्फ इतनी बात आपको याद होनी चाहिए। क्वेश्चन आप निकालोगे इसके ऊपर डायरेक्ट आपसे पूछेगा कि कोई भी आपको कॉम्प्लेक्स नंबर मतलब z दे देगा और आपसे पूछेगा इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालिए, z inverse निकालिए। इस तरह का क्वेश्चन इसके ऊपर बेस पे बनता है। तो चलिए करते हैं फिर से शानदार और चमत्कारी ट्रिक्स का इस्तेमाल। देखिए बस यही बताया, z ऊपर लिखेंगे क्या, z का कंजुगेट, नीचे लिखेंगे z का मॉडुलस ऑफ z का स्क्वायर। तो चलिए पहला क्वेश्चन प्रैक्टिस कराता हूं आपकी। ये आपको कॉम्प्लेक्स नंबर दे दिया कोई z, इसका आपको मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स मतलब z का इनवर्स आपको निकालना है। तो सबसे पहले करते हैं z conjugate, ऊपर लिखा जाएगा, और z conjugate में फर्क क्या है, यहाँ पर प्लस है तो बस लिख देंगे माइनस और एग्जैक्ट एज it is, ये लिख दिया ऊपर का हिस्सा। अब बचा क्या है, मॉडुलस ऑफ z का स्क्वायर। मॉडुलस ऑफ z का स्क्वायर में क्या होता है, direct a square plus b square. A की वैल्यू है अंडर the root सात, बी की वैल्यू है दो, तो इन दोनों का स्क्वायर जोड़ दीजिए। अंडर the root सात का स्क्वायर हो जाएगा सात और दो का स्क्वायर हो जाएगा चार, सात और चार ग्यारह। ये आपका आंसर है।
ठीक है, बहुत इजीली आप ऑप्शन एलिमिनेट कर लोगे, बहुत इजीली आप इसको सोल्व कर लोगे, बस सिंपल। और प्रैक्टिस कराऊंगा, आपका सिलेक्शन जरूर करवा के छोड़ूंगा। देखो भाई, फिर से z की वैल्यू आपसे पूछी है और z inverse आपसे निकालने के लिए बोला है। Z inverse होता है, पहले तो कंजुगेट ऑफ z लिखेंगे, बस जहाँ प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, यहाँ पे माइनस दे रखा था तो ऊपर लिख दिया प्लस, ये आ गया z conjugate जो कि ये है। अब अपोन में करना क्या है, a square plus b square, a square की वैल्यू है सोलह और b minus सात का स्क्वायर का मतलब उनचास, उनचास और सोलह कितना पैंसठ, यही आपका आंसर है। Sixty five is your right answer. Four upon iota seven upon sixty five, है ना इजी? सॉरी, <coughs> बिना पेन चलाए आंसर निकाल सकते हो। ठीक है, चलिए आगे चलते। आगे फिर से आपके सामने ये जो बहुत ही कैलकुलेटिव चीज़ है, इसको आप बहुत इजीली निकाल सकते हो, इसकी प्रैक्टिस कराऊंगा। अभी देख के बड़ा बड़ा लग रहा होगा, बस इसको नोट डाउन कर लो। जब मैं आपको सोल्व करना सिखा दूंगा, आपको याद करा दूंगा, आपको लगेगा सर इतना इजी, क्योंकि इसकी वैल्यू बुक्स में बहुत लेंथी लेंथी सोल्व करवाई होती है। मैं आपको कराऊंगा बिल्कुल बेसिक इजी के एक स्टेप के अंदर आंसर कैसे निकालेंगे, सिर्फ वन स्टेप सॉल्यूशन। देखिए, क्योंकि पॉसिबल है। देखिए हमें करना क्या होता है, तरीका समझ लो। A plus iota B, C plus iota D, दो कॉम्प्लेक्स नंबर दे रखे होंगे, तो करना क्या है, पहले ऊपर से नीचे वालों की मल्टीप्लाई करोगे, ए की और सी की मल्टीप्लाई ए सी, बी की और डी की मल्टीप्लाई बी डी, ठीक है, और नीचे आएगा सी स्क्वायर, जो नीचे वाले हैं उनके स्क्वायर्स का C square plus D square, इनका सम आ गया। आगे भी यही आएगा C square plus D square, पर ऊपर आगे क्या आएगा, पहले मल्टीप्लाई करोगे बी और सी की, मतलब इस तरफ बी और सी, और माइनस में कर दोगे ए और डी, बस B C minus A D. Practice कराऊंगा, इतनी कराऊंगा, ये भी आप बिना पेन चलाए सोल्व कर दोगे, इस बात की गारंटी मेरी है। बस नोट कर लो, प्रैक्टिस कराएंगे, याद कराएंगे। देखिए अगला आपको क्या पता होना चाहिए, अगर a plus iota b upon b b minus iota a, इसकी पावर n है तो ये आइटा की पावर n होता है, और a minus iota b, बस इतना ही याद रख लो। इनमें अगर प्लस ऊपर है तो प्लस आइटा की पावर n है, और माइनस है ऊपर है तो माइनस आइटा की पावर n है, ठीक है, यहाँ पर n। तो बस इतनी वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए इसके ऊपर क्वेश्चंस कराता हूँ, याद कराऊंगा बिल्कुल बहुत अच्छे से, आपको याद हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन आपके सामने है eleven minus iota seven plus upon one plus iota, तो x plus iota, x और y की वैल्यू आपसे पूछी गई है, ठीक है। सबसे पहले जब आपको ये एक कॉम्प्लेक्स नंबर दो कॉम्प्लेक्स नंबर जब आपको दिखाई देते हैं तो रैशनलाइजेशन की तरफ, स्क्वेयरिंग की तरफ नहीं जाना है, हमें करनी है डायरेक्ट ट्रिक यूज। वो मैंने आपको क्या सिखाई, कैसे सिखाई, ऊपर वाले की नीचे से मल्टीप्लाई, ग्यारह गुना एक ग्यारह, ठीक है, फिर माइनस सात गुना एक माइनस सात, तो ग्यारह माइनस सात कितना आ गया, चार, लिख दिया चार। चलो पहली बार समझा देता हूँ, आप पहली बार मैं ही शॉर्ट कराऊंगा तो आपको ऐसा लगेगा कि सर बहुत फास्ट कराते हो। देखो इसकी और इसकी मल्टीप्लाई, ग्यारह गुना एक ग्यारह, इस ऊपर वाले की नीचे वाले से माइनस सात और एक माइनस सात, ठीक है। नीचे आएगा सी और डी का स्क्वायर, मतलब यहाँ जो नीचे जो है इनके नंबर्स इनका स्क्वायर, एक का स्क्वायर जमा एक का स्क्वायर, आइटा का कोएफिशिएंट क्या है यहाँ पे ए की है, बी की वैल्यू भी ए की है यहाँ पे, सी और डी, डी की वैल्यू भी एक है, सी की वैल्यू भी एक है, तो C square plus D square मतलब एक का स्क्वायर जमा एक का स्क्वायर। तो समझा रहा हूँ बिल्कुल, अगला क्वेश्चन अगर पांच सेकंड में ना निकाल दिया तो गारंटी है, बिल्कुल पांच सेकंड में बिना पेंसिल, ठीक है। तो पहले करनी है ऊपर से नीचे वालों की मल्टीप्लाई और फिर करना है प्लस में आयटा, और अब करनी है क्रॉस मल्टीप्लाई। किस किस की, पहले करोगे इनकी, माइनस सात और एक की मल्टीप्लाई आ गई माइनस सात, और माइनस में इनकी मल्टीप्लाई ग्यारह गुना यहाँ एक है, कुछ नहीं है तो एक है, तो ग्यारह गुना एक ग्यारह, अपॉन में क्या आएगा, जो यहाँ अपॉन में आया था दो, बस इसको सोल्व किया, ग्यारह में से सात गए चार बटा दो मतलब दो, प्लस आयटा माइनस सात और माइनस ग्यारह माइनस अठारह, माइनस अठारह बटे दो माइनस नौ, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा माइनस नौ। ये किसके इक्वल दे रखा है, x plus iota Y के इक्वल दे रखा है, x plus iota Y के इक्वल दे रखा है। और x और y की वैल्यू पूछी है तो कंपैरिजन कर लो, x की जगह क्या लिख रखा है दो, तो x की वैल्यू कितनी आ गई है दो, y की जगह क्या लिख रखा है, y की जगह लिख रखा है माइनस नौ, ठीक है। तो यही आपका आंसर है, x की वैल्यू दो, y की value minus now is your right answer. अगला क्वेश्चन बिना पेंसिल है बहुत जल्दी निकालेंगे, देखिए कैसे। A plus iota B is equal to, फिर से आपको दे दिया है, आपको a minus B आपसे पूछ लिया है, a plus iota b आपको दे रखा है।
मतलब ए की वैल्यू चाहिए, बी की वैल्यू चाहिए, तभी आप ए माइनस बी निकाल पाओ। देखिए बिना पेंसिल आए कैसे सोच के माइंड से कैलकुलेशन करके फटाफट विद इन फ्यू सेकेंड्स कैसे निकालते हैं। देखिए पहले मैं ऊपर से नीचे वालों की मल्टीप्लाई करूंगा, तीन सत्ते इक्कीस और माइनस दो और चार माइनस आठ, इक्कीस माइनस आठ तेरह सिर्फ, और बटे में इनका स्क्वायर, सात का स्क्वायर और चार का स्क्वायर, उनचास और सोलह पैंसठ, मतलब तेरह बटे पैंसठ मतलब एक बटे पाँच। क्या आपका दिमाग भी इतना कैलकुलेशन कर सकता है? तो आप भी इसी तरह कैलकुलेशन कर पाओगे, कहीं ज़्यादा फास्ट ना हो जाए तो इसलिए फिर भी करा देता हूँ आराम से। भाई सात ये इक्कीस हुआ, कहीं सोचो कि सर आप तो अपनी स्पीड दिखा रहे हो, भाई तुम्हें सिखाना है मुझे कि इस तरह भी सोचोगे तो स्पीड से आंसर करोगे। इक्कीस, फिर इनकी गुना माइनस दो और चार की माइनस आठ, बटे में इनका स्क्वायर, सात का स्क्वायर उनचास, चार का स्क्वायर सोलह, उनचास और सोलह पैंसठ, तो इक्कीस में से आठ गए तेरह, यहाँ पर कितना लिख दूंगा तेरह, तेरह बटे पैंसठ का मतलब कितना लिख दूंगा, तेरह एकम तेरह, तेरह पंजे पैंसठ, मतलब एक बटे पाँच। ये था वो माइंड की कैलकुलेशन के डायरेक्ट एक बटे पाँच लिखना। आगे देखो, आगे क्या है, प्लस आयटा। अब क्या करना है, पहला इतना भाग खत्म, दूसरे भाग में आयटा वाले भाग में क्रॉस करना होता है। क्रॉस कहाँ से स्टार्ट, इस तरफ से स्टार्ट। माइनस दो और माइनस सात की आएगी माइनस चौदह, तीन की और चार की आएगी माइनस बारह, क्योंकि इसमें माइनस आता है, है ना। तो माइनस चौदह और माइनस बारह आएगा माइनस छब्बीस, और माइनस छब्बीस के बटे में आएगा पैंसठ, तो तेरह से काटोगे, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह पंजे पैंसठ, मतलब दो बटे पाँच आयोटा। कितना आएगा, दो बटे पाँच आयोटा। बस इतनी सी बात, ठीक है। तो जितना दिमाग पे प्रेशर दोगे उतना सोल्व करेगा, ठीक है। वैसे सिखाई दिया है कैसे करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ एक बार फिर से देख लेते हैं भाई, करके ही देख लेते हैं अच्छे से, फिर आप कहोगे सर बहुत स्पीड से करा दिया। तो बी सी माइनस दो और माइनस सात कितना, माइनस चौदह, और चार थी बारह में माइनस है तो माइनस बारह, ठीक है। यहाँ पे माइनस छब्बीस आ गया, यहाँ पर कितना आ गया माइनस छब्बीस, बट्टे में तो पैंसठ जो आना था वो सेम आना था, सात का स्क्वायर जमा चार का स्क्वायर पैंसठ, तो तेरह दूनी छब्बीस, तेरह पंजे पैंसठ, तो माइनस दो बटे पाँच, ये आ गया one plus one minus iota दो बटे पाँच, ठीक है। अब देखो आंसर आपको क्या चाहिए, कंपैरिजन करना जरा इसके साथ, a plus iota b, a की वैल्यू क्या है एक बटे पाँच, बी की वैल्यू क्या है माइनस दो बटे पाँच। आपको करना क्या है, a minus B मतलब एक बटे पाँच में से घटाना है b, b कितना है माइनस दो बटे पाँच, तो माइनस माइनस प्लस दो बटे पाँच, एक और दो तीन, तीन बटे पाँच आपका आंसर आ गया।
यकीन मानिए पाँच सेकंड से ऊपर ये क्वेश्चन नहीं टिकता अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी होती तो, बस सिली मिस्टेक ना हो जाए। देखिए अगला रिजल्ट, पांचवा रिजल्ट, आधे रिजल्ट आपने याद कर लिए हैं, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आधे और करने हैं वो भी कराएंगे। देखिए जब भी sum of four consecutive power of iota, iota की पावर अगर चार पावर लगातार है, मतलब चार पाँच छः सात, तीन सौ, तीन सौ एक, तीन सौ दो, तीन सौ तीन, या दो हज़ार, दो हज़ार एक, दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन, एक सौ तेईस, एक सौ चौबीस, एक सौ पच्चीस, एक सौ छब्बीस, अगर आयोटा की चार पावर्स लगातार है, कंसेक्यूटिव है, लगातार है, तो उनका सम जो होता है वो किसके इक्वल होता है, जीरो के। एन लिख रखा हो तो जीरो, दो हज़ार लिख रख से दो हज़ार तीन तक तो जीरो, एक सौ तेईस से एक सौ छब्बीस, कुछ भी लिख रखा हो ये जीरो, ठीक है। और आगे आपको क्या याद रखना है वो देख लो, एग्जाम में यूज होती हैं ये चीजें, ठीक है। One minus iota upon one plus iota, क्योंकि बेसिक है इसका आप यूज कर लोगे, ठीक है। आगे देखिए one minus iota upon one plus iota, minus iota के इक्वल है, और देखो माइनस है तो माइनस आयोटा, प्लस है तो प्लस आयोटा, बस इतना आपको ध्यान रखना है, नोट करना है, पॉज करके नोट कर लिया करो और आगे सोल्व किया करो, ठीक है। प्रैक्टिस कराने की जिम्मेवारी मेरी है, याद कराने की जिम्मेवारी अपनी है। देखो smallest integral value of n for which is equal to this, तो आपसे ये पूछा है स्मॉलेस्ट वैल्यू, आपसे एन की वैल्यू पूछी है। देखो करना क्या, अभी मैंने बताया था वन प्लस आइटा, ऊपर प्लस का साइन है तो वो आइटा के इक्वल होता है, ऊपर यहाँ पर माइनस वाला ऊपर होता है तो माइनस आइटा हो जाता है, बस इतनी सी वैल्यू। तो इसकी वैल्यू कितनी है, आइटा, आइटा की पावर एन, तो लिख दिया ना आइटा की पावर एन। ये हमने अभी अभी पढ़ा था कि प्लस है तो प्लस आइटा और माइनस वाला होता तो माइनस आइटा लिख देता, बस सिंपल सी बात। तो आइटा की पावर एन बराबर है वन, और वन को हम क्या लिख सकते हैं, आइटा की पावर चार, बस इतनी सी बात। जब बेस सेम है तो पावर इक्वल हो जाती है, मतलब एन की वैल्यू कितनी आ गई, चार। यही आपसे पूछा था smallest integral value of n, तो आपका आंसर आ गया एन की वैल्यू चार, यही आपका, बस इतना पता होना चाहिए। प्लस है तो प्लस आइटा, माइनस वाला ऊपर होता तो माइनस आइटा, बस सिंपल। रिजल्ट आपकी कॉपी में, प्रैक्टिस मेरे बोर्ड पर, आपका सिलेक्शन जरूर हो, लगे रहिए। One minus iota upon one plus iota, अब की बार माइनस है तो माइनस आइटा के इक्वल होगा, तो माइनस आइटा का कितना स्क्वायर, अब माइनस आइटा का स्क्वायर का मतलब कितना, आइटा स्क्वायर, और आइटा स्क्वायर की वैल्यू कितनी, माइनस वन।
बताओ कुछ सेकंड का क्वेश्चन है? कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। तो ये आपका आंसर आ गया। आगे देखते हैं, रिजल्ट नंबर छः है आपके सामने। ये ओमेगा की एक पूरी टाइप रहती है, जैसे एक आयोटा की टाइप, एक जेड की टाइप, एक ओमेगा की टाइप, ये तीन ही खेला है कॉम्प्लेक्स नंबर में, ठीक है। देखिए ओमेगा की वैल्यू याद होनी चाहिए हमेशा, निकालनी नहीं है, एग्जैक्ट जहां भी यूज करनी होगी एग्जाम में एग्जैक्ट करेंगे। Minus one plus iota under root three by two और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू में बस प्लस की जगह पे माइनस आ जाता है, माइनस वन तो उसमें भी था, प्लस की जगह माइनस आया, iota under root three by two same है। Iota sorry omega cube, omega cube की वैल्यू कितनी होती है वन, और one plus omega plus omega square की वैल्यू होती है जीरो। ये आपको ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। तो चलो देखते हैं कैसे इनका एग्जाम में हम यूज करेंगे। उससे पहले एक और result, one plus omega plus omega की पावर टू एन। अगर ओमेगा की पावर एन हो और ये टू एन हो, मतलब ओमेगा की पावर मान लो पाँच है हो ये और ये दस हो, या ओमेगा की वैल्यू तीन हो या छः हो, तो अगर तीन या तीन का मल्टीपल है, है एन, तो तो इस पूरे की वैल्यू कितनी आ जाएगी तीन। और तीन के अलग कुछ भी हो, मान लो चार आठ पाँच दस छः बारह कुछ भी हो, तो कितनी वैल्यू है इस पूरे की जीरो। बस ये रिजल्ट आपको ध्यान होना चाहिए। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नोटबुक में नोट कर सकते हो। अब इनका एग्जाम में कैसे यूज होता है वो मैं आपको सिखाऊंगा, तो चलिए देखते हैं। देखिए one plus omega plus two omega square की होल की पावर क्या दे रखा है, क्यूब दे रखा है। तो देखिए कैसे सोल्व करेंगे भाई, हमें तो पता किसकी वैल्यू होती है, one plus omega plus omega square की वैल्यू पता होती है, तो हम तो इसमें ये ढूंढेंगे। तो हम क्या करेंगे, वन प्लस ओमेगा प्लस ये जो टू ओमेगा है इसको दो दो ओमेगा स्क्वायर है तो omega square plus omega square लिख लेंगे, और होल की पावर कितनी है क्यूब। बस मैंने क्या किया, दो ओमेगा स्क्वायर को एक एक में तोड़ दिया। कर सकता हूँ बिल्कुल, आप बोलोगे हाँ सर कर सकते हो। इसकी वैल्यू कितनी होती है, इसकी वैल्यू जीरो होती है, तो इसकी हटा दिया ये, तो ओमेगा की पावर कितनी आ गई, दो की पावर तीन। अब ती, दो की पावर तीन मतलब छः, इसको तीन की पावर दो लिखोगे तो भी तीन दूनी छः, ठीक है। क्यों? क्योंकि ओमेगा क्यूब की वैल्यू हमें पता है, ओमेगा क्यूब की वैल्यू कितनी होती है वन, ठीक है। तो वन का स्क्वायर वन, आंसर आपका सिंपल। मैं हमेशा इसलिए लिखता हूँ कि कई बच्चों के लिए नए रिजल्ट्स हो सकते हैं, हमेशा उनके सामने रहें, आप देख पाओ साथ साथ, इसलिए, ठीक है। चलिए आगे फिर से इसके बेस पे क्वेश्चंस कराता हूँ, किस किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, याद कर, करेंगे रिजल्ट्स को। देखिए अब आपके सामने है one plus omega minus omega square की पावर सात, पर अब की बार हमें यहाँ पर होता प्लस का ओमेगा स्क्वायर है, बट अब की बार तो माइनस का आ गया। तो हम क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे इसी से, ठीक है, इससे one plus omega omega square की वैल्यू जीरो होती है, इससे हम वैल्यू पुट कर देंगे वन प्लस ओमेगा की, ठीक है। अब वन प्लस ओमेगा की वैल्यू देखो, अब इसमें से वन प्लस ओमेगा की वैल्यू निकालनी हो मुझे तो ओमेगा स्क्वायर उस तरफ जाकर क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, मतलब इसकी वैल्यू क्या होती है, माइनस ओमेगा स्क्वायर होती है। बस वही पुट कर दो, इसकी जगह रख दिया माइनस ओमेगा स्क्वायर और एक माइनस ओमेगा स्क्वायर तो था ही, और पूरी की पावर थी सात। बहुत इजी है, कर लोगे सो भाई। Minus omega square minus omega का स्क्वायर का मतलब कितना, माइनस दो ओमेगा स्क्वायर की पावर सात। तो इसको अलग अलग लिख लूँ, माइनस दो की पावर सात और ओमेगा की पावर सात दूनी चौदह, लिख लिया भाई अलग अलग, ठीक है। माइनस दो की पावर सात कितनी, माइनस एक सौ अट्ठाईस। ओमेगा की पावर चौदह, ओमेगा की पावर चौदह को क्या लिख लूँ, ओमेगा की पावर बारह और ओमेगा की पावर दो। क्यों लिखा, क्योंकि ओमेगा का क्यूब की वैल्यू हमें पता है। अब अगर ओमेगा तीन की मल्टीपल में कुछ भी आएगा उसकी वैल्यू वन होगी, ओमेगा की पावर छः भी वन होगा, ओमेगा की पावर नौ भी वन होगा, ओमेगा की पावर बारह भी वन होगा। तीन का मल्टीपल कुछ भी आएगा तो वन होगा। तो तीन का मल्टीपल आ गया बारह, तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई इसकी जगह वन, तो आंसर आ गया minus one twenty eight omega square, यही आपका आंसर, ठीक है। आ गया समझ, वेरी गुड। आगे और थोड़ी सी टाइप में वेरिएशन लेके आते हैं और रिजल्ट्स के हेल्प से क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं। देखिए one plus omega minus omega square, one minus omega plus omega square की पावर पाँच माइनस बत्तीस, ये क्वेश्चन आपको सोल्व करना है। तो देखिए कैसे आप इसको सोल्व करोगे, बस वैल्यू पुट करनी है, एक आपके पास यही रिजल्ट है, इसी से आप हमेशा वैल्यू पुट करते हो। तो यहाँ पर हम करेंगे वन प्लस ओमेगा की वैल्यू पुट, यहाँ पर हम किसकी वैल्यू पुट कर देंगे, वन या ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू पुट कर लो, वन प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू पुट कर लेंगे, ठीक है। तो देखो भाई वन प्लस ओमेगा की वैल्यू कितनी होती है, माइनस ओमेगा स्क्वायर, तो माइनस ओमेगा स्क्वायर और माइनस ओमेगा स्क्वायर इसकी पावर कितनी है, पाँच, तो माइनस टू ओमेगा स्क्वायर लिख सकता हूँ, इसकी पावर पाँच लिखी जा सकती है। आप बोलोगे सर बिल्कुल लिखी जा सकती है, ठीक है। फिर दूसरी चीज देखिए क्या है, इसमें वन प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू पुट करूंगा, मतलब जो माइनस, तो किसकी वैल्यू पुट करनी है किसकी नहीं, सिंपल लेमन लैंग्वेज में याद रखना है, जो माइनस वाले हैं उनसे अलग जो प्लस वाले हैं, प्लस वालों की वैल्यू पुट कर देनी है, आपको झंझट ही नहीं है सोचने का। इसमें प्लस के वन और ओमेगा थे तो इनकी पुट कर दी, इसमें प्लस के वन और ओमेगा स्क्वायर थी तो इनकी पुट कर दी, प्लस वालों की वैल्यू पुट कीजिए, आंसर सामने होगा।
ठीक है। तो वन प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है, माइनस ओमेगा। तो ये हुआ माइनस ओमेगा, इन दोनों की जगह एक ओमेगा और था माइनस ओमेगा और पावर थी पाँच, तो माइनस ओमेगा और माइनस ओमेगा कितना हो जाएगा, माइनस टू ओमेगा की पावर पाँच। ये यहाँ तक सोल्व हो गया। और माइनस में है कितना, बत्तीस, इसको भी दो की पावर में लिख लो क्योंकि हर एक जगह दो की पावर आ रही है, तो बत्तीस को क्या बोलते हैं, दो की पावर पाँच। बस अब करना क्या है, करना सिर्फ इतना है कि दो की पावर पाँच सब में से कॉमन निकालो या माइनस वाला भी निकाल लो, है ना, क्योंकि प्लस वाले हो जाएंगे ओमेगा की टर्म, है ना। तो माइनस दो की पावर पाँच मैंने सब में से कॉमन निकाल लिया, तो यहाँ पर माइनस दो की पावर पाँच गया तो बचा कितना, ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू, ओमेगा स्क्वायर की पावर पाँच मतलब ओमेगा की पावर दस। देखो भाई माइनस दो की पावर तो पाँच गई बाहर, अब ओमेगा की पावर दो उसकी पावर पाँच, दो पंजे दस लिखा, ठीक है। आगे ये जा चुका है बाहर, माइनस दो की पावर पाँच, अब ओमेगा की पावर पाँच, प्लस का साइन, ओमेगा की पावर पाँच। अब ये माइनस दो की पावर पाँच बाहर चला गया तो यहाँ पर क्या बच गया, एक। अब देखिए मैंने आपको कहा था अगर आपके सामने ये हो वन प्लस ओमेगा की पावर एन और टू एन, अगर एन की वैल्यू तीन हो या तीन का मल्टीपल तो आंसर तीन, अगर उसके अलावा कोई भी हो तो आंसर कितना, जीरो। तो बस इतना ही। देखो तो पाँच भाई तीन तो नहीं है, तो तीन के अलावा कुछ भी हो इस सारे की वैल्यू क्या होती है, जीरो, और जीरो के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो उसकी भी वैल्यू कितनी, जीरो। जीरो आपका आंसर आ गया। Here is option A is correct. आ गया भाई समझ। वैल्यू पुट करो आंसर पाओ, वैल्यू पुट करो आंसर पाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, रिजल्ट नंबर सात। यहां तक पहुंच चुके हैं तो थोड़ी देर और बना के रखिए पेशेंस। दस रिजल्ट और कॉम्प्लेक्स नंबर में बहुत आपकी हेल्प बहुत अच्छी होगी। देखिए modulus of z plus a less than equal to b है, और ये आपको एग्जामिनर देगा, ये क्वेश्चन की स्टेटमेंट में रहेगा और आपसे पूछेगा मैक्सिमम या minimum value modulus of z plus c की, ये आपसे पूछेगा। जब मैक्सिमम वैल्यू पूछे तो a plus b minus c करना है, और मिनिमम वैल्यू पूछे तो minus a b plus c करना है। बस इसमें तीसरे वाला माइनस है, इसमें पहले वाला माइनस, मिनिमम में पहले वाला माइनस है, मैक्सिमम में तीसरे वाला माइनस है। बस इतना करना है और आपका क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। ये टाइप बहुत फेमस है, एग्जाम में बहुत बार रिपीट होती है इस तरह की टाइप, ठीक है। तो देखिए ये है ए, ये है बी और ये है सी। पूछा क्या है, मैक्सिमम वैल्यू, तो मैक्सिमम वैल्यू में तीसरा माइनस होता है। पहले तो जोड़ते हैं चार और तीन सात, सात में से तीसरा एक घट जाएगा छः, आंसर आपका आ गया छः। क्या पेन चलाया आपने? नहीं चलाया, क्योंकि आपको डायरेक्ट रिजल्ट याद था कि जब ये वाला रिजल्ट कि जब z की वैल्यू, ये आपको रिजल्ट था z plus ए का मॉडुलस अगर less than equal to b आ जाए तो z modulus of z plus c की मैक्सिमम वैल्यू यहाँ से निकालते हैं, मिनिमम वैल्यू यहाँ से निकालते हैं, उसी चीज़ का आपने यूज कर दिया यहाँ पर, बस, और आंसर आपका आ गया। ठीक है, देखिए एक और क्वेश्चन देख लीजिए, थोड़ा और अच्छा क्वेश्चन मैं आपको कराता हूँ। इस क्वेश्चन को ध्यान बोर्ड पर देखिए, z minus four by z, इसका मैंने एल सी एम ले लिया तो क्या बन गया, z का square minus four upon z बराबर है टू। बस मैंने क्या लिया, एल सी एम लिया। तो ये मॉडुलस ऑफ z मतलब देखो दो पे है मॉडुलस, मुझे सिंगल पे मॉडुलस लेके आना है, मॉडुलस सिंगल पर लेके आना है, तो मैं इनको अलग अलग मॉडुलस में तोड़ दूंगा। तो देखिए मैंने ऊपर वालों का मॉडुलस अलग किया, नीचे वालों का अलग कर दिया। Modulus of z square minus four modulus of z is equal to two. ठीक है, दोनों का मैंने अलग अलग मॉडुलस कर दिया, जो कि बिल्कुल प्रॉपर्टी होती है मॉडुलस की, हम यहाँ पे कर सकते हैं। ये जो नीचे मॉडुलस ऑफ z है वो उस तरफ जाकर क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई। तो ये मॉडुलस ऑफ z गया और यहाँ पर हो गया मल्टीप्लाई। यहाँ तक बात समझ आ गई। तो ये जो प्लस का टू मॉडुलस z है, इस तरफ प्लस का है, अगर उस तरफ लेके जाऊंगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का। लिख दीजिए, ये अलग अलग कर दिया मैंने, मॉडुलस z का square minus two modulus z और माइनस का चार एज it is, बटे में आ गया कुछ भी नहीं, बस इतनी बराबर में आ गया क्या, जीरो, क्योंकि इस तरफ कुछ भी नहीं बचा, जीरो बचा। अब आप श्रीधराचार्य की शरण में जाइए और उनसे मदद मांगिए, त्राही माम त्राही माम, ऐसे तो नहीं। तो आपको बस सोल्व करना है इसको। देखिए minus b plus minus under the root b square minus four a c upon two a. बचपन से आप छठी क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हो श्रीधराचार्य की। चलो भाई देखो, माइनस बी, माइनस बी का मतलब पहले से ही माइनस है बी, तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा, प्लस बी, ठीक है, टू हो गया। Plus minus under the root b square, मतलब माइनस दो का स्क्वायर कितना, चार, minus four a c, four a की वैल्यू कितनी है एक, सी की वैल्यू है माइनस चार, तो चार फोर ए और सी की वैल्यू माइनस चार। कंफ्यूजन ना हो, वरना मैं डायरेक्ट भी यहाँ पर प्लस का लिख सकता था कि बाद में कहीं आप सोचने लग जाओ, एक आधा भाई होता है दोस्त ऐसा, ठीक है, तो जिसको बिल्कुल एक पॉइंट टू पॉइंट पढ़ना होता है। माइनस माइनस कितना हो जाएगा, प्लस चार चौक सोलह आ गया प्लस का, ठीक है, और बटे में कितना है टू ए, ए की वैल्यू कितनी है वन, तो लिखने की जरूरत नहीं है। सोलह और चार बीस, यहाँ पर सोलह और चार बीस लिख दूँ, सोलह और चार बीस, ठीक है। बस कुछ नहीं करना, दो कॉमन ले लेना है यहाँ से, दो कॉमन लिया तो यहाँ बच गया वन प्लस माइनस बीस। देखो बीस को आप क्या लिख सकते हो, बीस को लिख सकते हो दो दूनी चार पंजे बीस, टू रूट फाइव। आप अंडर the root बीस को क्या लिख सकते हो, टू रूट फाइव, दो दूनी चार पंजे बीस, पहले वाले का स्क्वायर दो दूनी चार पंजे बीस। तो इसमें से टू कॉमन चला गया तो बचा कितना अंडर the root five, बटे में कितना टू, टू से टू बच गया, आंसर आ गया one plus minus under the root five. पूछा क्या है, ग्रेटर वैल्यू, ग्रेटर वैल्यू पूछी है तो आप कौन सी वैल्यू बताओगे, जो प्लस वाली है, वन प्लस रूट फाइव या रूट फाइव प्लस वन, ये आपका आंसर। बस कुछ भी नहीं किया, बहुत इजी था कि एल सी एम लिखे मैंने, क्योंकि मैंने देख लिया कि खाली मॉडुलस की वैल्यू चाहिए। अब खाली मॉडुलस की वैल्यू तो हम यहाँ से ही निकाल सकते हैं, क्योंकि फैक्टर हम बचपन से पढ़ते आए श्रीधराचार्य फॉर्मूला को, है ना, एक्स की वैल्यू निकालते थे उसमें, वैसे ही हमने इस पे अप्लाई किया। जैसे x square minus two x plus four is equal to zero है तो उसमें जैसे निकालते थे ऐसे ही कर, ठीक है, वेरी गुड। अब आ गए रिजल्ट नंबर आठ पे, इसके अलावा दो रिजल्ट और और आपका बेड़ा पार। देखिए सिंपल आपको ये वैल्यू पता होनी चाहिए, अलग अलग है। देखो modulus of z one z two है तो इसको अलग अलग मॉडुलस दिया जा सकता है, जेड वन को अलग मॉडुलस, जेड टू को मॉडुलस अलग, अभी अभी मैंने किया था। और जेड टू की वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं होनी चाहिए, बस इतनी सी बात, ठीक है। दूसरी चीज, अगर प्रोडक्ट में दो कॉम्प्लेक्स नंबर है और मॉडुलस है तो उनको भी उनका अलग अलग मॉडुलस दिया जा सकता है, ऐसे बंटवारा किया जा सकता है z one into z two. तो देखिए अब आपसे पूछा है मॉडुलस ऑफ, मतलब इसका मॉडुलस निकालना है। ये एक कॉम्प्लेक्स नंबर जेड वन, ये दूसरा कॉम्प्लेक्स नंबर जेड टू, इसकी अलग अलग, तो हमें करना क्या है, दोनों का अलग अलग मॉडुलस दे देना है दोनों को। तो इसको मॉडुलस अलग दे दिया दो प्लस आयोटा, और इसको भी अलग मॉडुलस दे दिया तीन प्लस आयोटा टू। अब मॉडुलस जेड मैंने सिखाया था निकालना, मॉडुलस ऑफ जेड क्या होता है, a square plus b square under the root, a square plus b square under the root, a square कितना दो, बी स्क्वायर, ए स्क्वायर दो का स्क्वायर चार, बी का मतलब एक, एक का स्क्वायर एक, चार और एक कितना आ जाएगा अंडर the root पाँच, और तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, नौ और चार तेरह अंडर the root, तो दोनों में इकट्ठा कर दिया अंडर the root पाँच बटे तेरह, ये आपका आंसर होगा। क्योंकि मॉडुलस ऑफ जेड निकालना मैं पहले ही सिखा चुका हूँ, a square plus b square under the root. ये था आपका आठवां रिजल्ट। अब आ जाते हैं नौवें रिजल्ट पे, जिसको हम बोलते हैं पोलर फॉर्म ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर कैसे लिखते हैं, देखो आपका मैं चाहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा आप सबका टाइम बचे, इसीलिए मैं पहले ही मेहनत करता हूं आप सबके लिए, वरना अब मैं इसको स्टेप बाय स्टेप बाय लिखता आपकी कम से कम दस मिनट लग जाती। तो क्योंकि टाइम आपके पास भी कम है, वीडियो को ख़त्म करने के बाद आप भी अपनी तरफ सेल्फ स्टडी में बहुत सारी चीज़ें जोड़ दोगे, आप अपनी प्रैक्टिस के लिए आर डी शर्मा या प्रीवियस पेपर पे जाओगे, ठीक है, तो वो चीज़ें हैं, तो इसलिए मैं आपका टाइम बचाने के लिए ये चीज़ें करता हूँ। जेड होता है complex number in polar form में अगर लिखना है तो आपको पता है पोलर फॉर्म क्या होती है, z is equal to r cos theta plus iota sine theta. आप इस आर को अगर अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ आर कोस थीटा आ जाएगा और यहाँ आयोटा are sine theta आ जाएगा। बट हमें देखो, हमें चाहिए एक्स और वाई, ठीक है। तो देखो अगर मैं इसको कंपैरिजन करूं इसको और इसको, ये भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, ये भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, तो मतलब आयोटा वाले आयोटा से कंपैरिजन होगा और दूसरे का दूसरे से होगा। तो यहाँ पर x है जिसमें आयोटा नहीं है, तो यहाँ पर कौन है, आर की इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो कोस थीटा, मतलब x की वैल्यू कितनी आ गई आर कोस थीटा, x की वैल्यू कितनी आ गई आर कोस थीटा, are इस तरफ डिवाइड में चला गया, तो कोस थीटा की वैल्यू कभी निकालनी पड़ेगी तो आप डायरेक्ट निकाल लोगे x by r, x by r, very good, ठीक है। फिर मैंने इसका कंपैरिजन किया, जब ये आर यहाँ पे भी मल्टीप्लाई होगा तो y की वैल्यू आ जाएगी r sine theta, y की वैल्यू कितनी आ जाएगी r sine theta, r बटे में आ जाएगा y by r sine theta. तो साइन थीटा की अगर कभी वैल्यू निकालनी पड़ेगी तो कैसे निकालोगे, y बटे आर। ये दो इक्वेशन थी, x is equal to r cos theta, y is equal to r sine theta, दोनों को स्क्वेयरिंग बोथ साइड, दोनों को मैंने स्क्वायर करके ऐड किया। x is equal to r cos theta का मैंने स्क्वायर किया तो x square plus is equal to r square plus r square into cos square theta, और इस इक्वेशन का मैंने किया तो y square is equal to r square sine square theta, दोनों को ऐड कर दिया, x square और वाई स्क्वायर को ऐड किया, x square plus y square, r square दोनों में कॉमन था तो यहाँ पर आर स्क्वायर आ गया और यहाँ पर कोस स्क्वायर और साइन स्क्वायर थीटा, इसकी वैल्यू आ गई वन। तो बस ये आ गया x square plus y square is equal to r square. इस ये जो स्क्वायर है इस तरफ जाकर अंडर the root बन जाएगा इनका, ये है आर की वैल्यू, ये है आर की वैल्यू। ये देखिए x square plus y square कहाँ होता था, ये होता था इसकी value modulus of z, x और वाई यहीं से तो है, यहीं तो ए भी लिखते थे हम, तो मॉडुलस ऑफ जेड क्या होता था, a square plus b square. तो कहने का मतलब जो मॉडुलस की वैल्यू होती है वही आर की वैल्यू भी होती है, ठीक है। चलिए अब इसके ऊपर हम क्वेश्चन करेंगे, आपको किस तरह के एग्जामिनर क्वेश्चन आपको दे सकता है उसकी मैं प्रैक्टिस करा दूं। ये सिंपल था, आप नोट डाउन करना चाहते हो स्क्रीनशॉट लेके इसका नोट डाउन कर सकते हो। चलते हैं आगे क्वेश्चंस के ऊपर। देखिए पोलर फॉर्म में कॉम्प्लेक्स नंबर, एक कॉम्प्लेक्स नंबर दे दिया आपसे, इसकी पोलर फॉर्म पूछी है, बिल्कुल इजी है। देखिए क्या करना है। अब अगर आप पोलर फॉर्म लिखते हैं तो आप क्या लिखते हैं कि z is equal to r cos theta plus iota sine theta, यही लिखते हैं, ठीक है भाई। अब क्या करना है, r की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। r की वैल्यू अभी मैं सिखा गया था, a square plus b square under the root, a की वैल्यू वन, b की value under the root three, तो a square plus b square, a square plus b square, एक का स्क्वायर एक, अंडर the root three का स्क्वायर तीन, तो तीन और एक चार, अंडर the root दो, तो मतलब r की वैल्यू कितनी आ गई दो, r की वैल्यू आ गई दो, ठीक है भाई। R की वैल्यू यहाँ पर आ गई कितनी दो। अब और क्या चाहिए, अब कोस थीटा और साइन थीटा और चाहिए, तब पोलर फॉर्म पूरी होगी। कोस थीटा और साइन थीटा की मैंने पीछे ही आपको कराया था, क्या होता था, कोस थीटा होता था x bye are, और देखो लिखा होगा ना, कोस थीटा क्या होता था x bye are, और साइन थीटा होता था y by are. बस इन्हीं का आप यूज कर लो। Cos theta x by r, x की वैल्यू कितनी वन, are की वैल्यू कितनी टू, तो वन बाय टू बराबर हो जाएगा किसके, ये तो हो गया x, ये हो गया r, x by r is equal to cos theta. और अब वन बाय टू किसके इक्वल होता है, कोस कितना पाई बाय थ्री, कोस कितना होता है सिक्सटी होता है, तो बराबर कोस थीटा। अब कोस से कोस थीटे थीटा की वैल्यू कितनी आ गई पाई बाय थ्री, थीटा की वैल्यू आ गई पाई बाय थ्री, ठीक है भाई यहाँ तक ओके। साइन थीटा, ऐसे ही साइन थीटा की वैल्यू निकाल लो। साइन थीटा की वैल्यू निकालते हैं कैसे, y by r sine theta, मतलब under the root three y हो गया, r कितना है दो, y by r sine theta. बताओ भाई यहाँ से फिर से साइन सिक्सटी मतलब पाई बाय थ्री आ गया, ठीक है, साइन थर्टी, ठीक है, साइन से साइन, भाई समझ आ रहा है बोलो, ठीक है। तो यहाँ थीटा की value pi by three, theta की वैल्यू पाई बाय थ्री। अब करना क्या है, थीटा की वैल्यू क्या पुट कर देंगे पाई बाय थ्री, बस यही आंसर आपका। ये आ गई कॉम्प्लेक्स नंबर की पोलर फॉर्म, कॉम्प्लेक्स नंबर की पोलर फॉर्म। बस तो तीन स्टेप के अंदर पोलर फॉर्म निकालोगे। सबसे पहले r की वैल्यू, r कैसे आएगा, x square plus y square under the root, x square मतलब एक, वाई स्क्वायर मतलब तीन, एक और तीन चार, चार का अंडर the root मतलब दो, r की वैल्यू आ गई दो, लिख दी। कोस थीटा होता है x by r, cos theta होता है x by are, x की वैल्यू वन, are की वैल्यू दो, एक बटा दो। वहीं से सोच लो कि कोस थीटा एक बटा दो कितना होता है साठ, मतलब पाई बाय थ्री।
ठीक है, ये तो करना ही नहीं है, तो ये तो समझाने के लिए है। फिर साइन थीटा होता है y by are, y कितना है अंडर the root तीन बटे आर कितना दो। अब देख लो sine root three by two कितना होता है साठ, तो वहां भी पाई बाय थ्री, बिना पेन चलाए आंसर निकाल सकते हो आप। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ये आपको चलो एक कमेंट के लिए भी दे देता हूँ, हर बार एक आधा क्वेश्चन होना चाहिए, समझ में आया है तो इसका आंसर बता दीजिएगा, आपके सामने है। ठीक है, ओके नेक्स्ट चलते हैं। ये है आज का आपका दसवां रिजल्ट, इसके ऊपर भी क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, ठीक है, फिर कुछ प्रॉपर्टी बताऊंगा। देखिए आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड, जेड क्या है, complex number x plus iota y. अब तो आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड आपसे निकालना पूछता है, तो उसमें आप क्या करते हो, अगर एक्स और वाई दोनों प्लस हों तो आपसे ये भी पूछ सकता है कि डायरेक्ट क्वाड्रेंट कौन सा है, दोनों प्लस प्लस है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा, और पहला माइनस और दूसरा प्लस है तो सेकंड क्वाड्रेंट होगा, जब दोनों माइनस के होंगे तो थर्ड क्वाड्रेंट होगा, और प्लस माइनस होगा तो चार क्वाड्रेंट। ये बचपन से करते आ रहे हो आप, एक्स और वाई की वैल्यू, यहाँ एक्स और वाई दोनों प्लस होते हैं, है ना, दोनों प्लस होते हैं। यहाँ पर देखते हो तो एक्स की वैल्यू माइनस होती है और वाई की वैल्यू प्लस होती है दूसरे क्वाड्रेंट में। याद करने की जरूरत नहीं है, सिंपल है। यहाँ देखो, यहाँ या इस पॉइंट पे x की वैल्यू माइनस, y की वैल्यू माइनस हो गई। चौथे पॉइंट पे देखो x की वैल्यू इस तरफ इस पॉइंट पे पॉजिटिव होगी और y की वैल्यू नेगेटिव होगी। बस यही सिंपल हो जाएगा याद। ये तो कौन सी वैल्यू कौन से क्वाड्रेंट में होती है, बस उसकी आर्गुमेंट आपको ध्यान रखनी है। इसको याद करने की भी मैं आपको एक तरीका बता देता हूँ कैसे। ये दोनों आपस में सिर्फ थोड़ा सा चेंज, प्लस प्लस और प्लस माइनस, मतलब ये पहला और चौथा, इनमें बस फर्क है सिर्फ एक माइनस का। देखिए इसमें क्या है, tan argument of z tan inverse modulus of y by x, इसमें क्या है minus tan inverse modulus of y by x, बस माइनस का फर्क है इनमें, क्योंकि इसमें y minus में चली गई है, वहां दोनों प्लस के थे, सिर्फ इतना फर्क है और आप याद कर लोगे। इनमें क्या कैसे याद करोगे इन केसों को, जब x की वैल्यू माइनस प्लस और माइनस माइनस हो, तो जब माइनस प्लस में है तो पाई आगे है और दोनों माइनस में है तो पाई पीछे है। बस इतना आपको ध्यान रखना है। आपका आंसर आपके सामने होगा, प्रैक्टिस मैं कराऊंगा, आंसर मैं निकलवाऊंगा, याद कराने की जिम्मेवारी मेरी है। चलो देखो कैसे।
आपके सामने है कॉम्प्लेक्स नंबर, आपके सामने है, आपसे पूछा है ये, या तो ये भी पूछ ले कौन से क्वाड्रेंट में है, या फिर इसकी आर्ग्यूमेंट आपसे पूछेगा। तो देखो सबसे पहले अगर आपसे मैं पूछूं कौन से क्वाड्रेंट में है तो आप क्या बोलोगे, तीसरे क्वाड्रेंट में है सर, ठीक है। फिर आप क्या करोगे, इसकी आर्ग्यूमेंट निकालोगे और इसकी आर्ग्यूमेंट आपके सामने है tan inverse modulus of y by x minus pi, लिख दो tan inverse modulus of y by x minus pi, ठीक है। कब, जब x की वैल्यू देखो, x की वैल्यू कितनी है माइनस में, और y की वैल्यू भी माइनस वन है, दोनों की माइनस में है, तो ये आपके आर्ग्यूमेंट होती है, इसको याद रखना, ठीक है। तो देखो tan inverse y by x, y की वैल्यू कितनी माइनस वन, x की वैल्यू कितनी माइनस वन, माइनस वन बटे माइनस वन मतलब एक है ना, माइनस वन बटे माइनस वन वो कट जाएगा, एक आएगा, वैसे ही मॉडुलस है, माइनस पाई लिख लो कहीं फिर आपको सर समझ नहीं आया, ठीक है, एक आ गया। तो टेन इनवर्स वन, वन को मैं क्या लिख सकता हूँ टेन फोर्टी फाइव, क्या लिख सकता हूँ टेन फोर्टी फाइव मतलब पाई बाय फोर लिख सकता हूँ, माइनस पाई, तो टेन से टेन इनवर्स कट गया, पाई बाय फोर में से पाई घटा दिया तो आंसर आ गया minus three pi by four, एक बटा चार में से एक घटाओगे माइनस तीन बटा चार आएगा। ये सिंपल आपका एल सी एम लेके कर लेना भाई अगर समझ में आया हो तो, ठीक है। पाई बाय चार minus pi minus three pi four answer आपका आ चुका। बस कुछ नहीं किया, आर्गुमेंट के अंदर y और x की वैल्यू पुट करी और आंसर आ गया। और देखो एक और क्वेश्चन कराता हूँ और समझ में आ जाएगा। देखो argument of one by two minus iota by two, x की वैल्यू कितनी वन बाय टू, y की वैल्यू कितनी माइनस वन बाय टू, कर लोगे सो देखो फिर, क्योंकि देखो अभी कौन से क्वाड्रेंट में, फोर्थ क्वाड्रेंट में प्लस माइनस क्या है इसकी argument minus tan inverse y by x, लिख लो भाई minus tan inverse y by x, y कितना है minus one by two, x कितना है वन बाय टू, तो माइनस वन बाय टू से वन बाय टू कटेगा माइनस वन, और मॉडुलस है तो एक ही आएगा, और एक को क्या लिख दूंगा टेन फोर्टी फाइव, क्या लिख दूंगा टेन फोर्टी फाइव, ठीक है। आगे क्या करना है, कुछ भी नहीं करना, आंसर आपका आ गया माइनस पाई बाय फोर। बहुत इजी है अगर आप सीखने की नीयत रखते हैं तो यकीन मानिए maths is very easy, it's depend upon all what is your point of view regarding the questions. Okay, तो चलिए कुछ प्रॉपर्टी मैं आपको बता दूं। प्रॉपर्टी है आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड, ठीक है। अगर आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड और जेड कंजुगेट के आर्ग्यूमेंट्स को जोड़ा जाएगा तो वो जीरो आएगा। डायरेक्ट भी रिजल्ट आपसे पूछ लेता है, इनके ऊपर सिंपल भी क्वेश्चन आपको दे देगा, तो ये प्रॉपर्टी आपको याद होनी चाहिए। Argument of z consecutive minus argument of z के इक्वल होता है। या आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। Modulus of z one plus z two, अलग अलग मॉडुलस दे दिया z one plus z two के, और आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड वन बराबर होगा आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड टू के, तब आप ये फॉलो कर सकते हो। स्क्रीनशॉट ले लो, नोट कर लेना, प्रॉपर्टी है याद कर लेना, यूज हो सकती है आपके एग्जाम के अंदर। मेन बात वही है कि आप लाइक या कमेंट शेयर करते हो या नहीं करते हो, ठीक है। मैं मेहनत से आपके लिए करता हूँ, तो आपकी ड्यूटी बनती है कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ पे भी शेयर करने का मौका मिले आप शेयर कीजिए। वही चीज़ें मुझे मोटिवेट करती हैं ड्यूटी से आने के बाद आपके लिए वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। तो चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।